Hi everyone, welcome to vet world. My name is Jaya and आज के इस वीडियो में मैं आपको लेकर जा रही हूँ veterinary college girls hostel visit पर। So let's start.
ये Girl's Hostel का गेट है और इसके आगे का जो रास्ता है वो कॉलेज की तरफ जाता है और पीछे का रास्ता कॉलेज से बाहर जाने का रास्ता है। तो हम इसके अंदर जाएंगे और अंदर जाने पे हम देख सकते हैं कि यहाँ दो Girl's Hostel है, एक नवीन Girl's Hostel जो कि पीजी स्टूडेंट्स के लिए है और एक सरस्वती Girl's Hostel, ये यूजी स्टूडेंट्स के लिए है। तो पहले मैं आपको लेकर चलती हूँ यूजी Girl's Hostel की तरफ। तो ये यूजी Girl's Hostel है और ये साइड में आप पार्किंग देख सकते हैं उसका। हॉस्टल में रहने का एक्सपीरियंस बहुत अच्छा होता है। स्टार्टिंग में जब हम जाते हैं तो थोड़ा वियर्ड सा लगता है, बट धीरे धीरे रहते रहते आदत हो जाती है और एक पूरी फैमिली जैसा फील होता है यहाँ पे। मैं पहले भी हॉस्टल में रह चुकी हूँ और अपना एक्सपीरियंस बता रही हूँ दस साल का। बहुत अच्छा फील होता है हॉस्टल में रहकर। और ये सामने थोड़ा छोटा सा हॉल है, क्योंकि ये Girl's Hostel है तो यहाँ से फीमेल्स को अंदर जाना अलाउड है, इसलिए पेरेंट्स मिलने आते हैं तो उनको यहाँ बिठाया जाता है। और ये राइट साइड जाने पे डाइनिंग हॉल का एरिया है, आगे किचन है और यहाँ पे ब्रेकफास्ट, डिनर और लंच सब साथ में बैठकर करते हैं। और टीवी है तो यहाँ टीवी भी देख सकते हैं। और ये किचन है। सबको ऐसा लगता है कि हॉस्टल का खाना बुरा रहता है, पर हमारे हॉस्टल का खाना अच्छा बनता है। लेफ़्ट साइड जाने पे सारे रूम्स आ जाते हैं और यहाँ से ऊपर जाते हैं। तो इस हॉस्टल में टोटल ट्वेंटी फाइव रूम्स है और एक हॉल है। अब मैं आपको लेकर जाती हूँ अपने रूम। तो ये मेरा रूम है, रूम नंबर टू, और यहाँ एक रूम को दो लोगों के लिए अलॉट किया जाता है। और ये मेरी रूममेट है। ये कबर्ड है और उसके साइड में मेरा स्टडी टेबल है। अब आगे मैं आपको लेकर जाती हूँ दूसरे रो की तरफ। इस रो में तीन कमरे हैं टोटल। फिर आगे जाने से ये वॉशरूम का एरिया है और इसके जस्ट साइड में हॉल है। फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट्स को यहाँ पहले रखा जाता था, पर अब कोविड की वजह से हॉल खाली रहता है। सो ये नेक्स्ट रो का रूम नंबर फाइव है और ये रूम प्रियंका और नेत्रिका का अलॉट हुआ है। और ये लैब कोट है और ये एनसीसी ड्रेस है। ये पूरा रूम है और उसके आगे आंगन है।
और ये दूसरी सीढ़ी है और यहाँ से भी ऊपर जा सकते हैं सेकंड फ्लोर।
अब ये हम सेकंड फ्लोर में आ गए हैं।
और यहाँ से मैं आपको लेकर जाती हूँ छत की तरफ। और इस हॉस्टल का बेस्ट पार्ट है ये छत। और ये छत है पूरा। छत से देखने से यहाँ चारों तरफ ग्रीनरी दिखाई देती है और यहाँ आसपास क्वार्टर्स भी दिखते हैं छत से और प्रोफेसर्स कॉलोनी भी यहाँ से दिखती है। और ये सामने आप देख रहे हैं वो पीजी Girl's Hostel है, वो भी यहाँ से दिखता है। और ये हॉस्टल के सामने का एरिया है पूरा। यहाँ के छत पे बहुत फ्रेश फील होता है आके। और ये गेट है और यहाँ ट्वेंटी फोर आवर्स गार्ड रहते हैं, सिक्योरिटी गार्ड्स। और यहाँ से प्रोफेसर्स कॉलोनी भी दिखती है और यहाँ हमारी हॉस्टल इंचार्ज रहती हैं। और ऊपर से आप देख सकते हैं कि ये हॉस्टल का पूरा आंगन है, ये पूरा एरिया छत का है। और अब मैं आपको लेकर जाती हूँ पीजी Girl's Hostel की तरफ। तो ये पीजी Girl's Hostel का स्टार्टिंग गेट है और यहाँ से अंदर जाने पे छोटा सा एरिया है। यहाँ पे न्यूज़पेपर रीडिंग भी कर सकते हैं और गर्ल्स यहाँ पे बैठ के थोड़ा चिट चैट भी कर सकती हैं। अंदर जाने पे यहाँ लेफ़्ट साइड जाएंगे जब हम, तो यहाँ पे भी एक डाइनिंग हॉल है। ये सेकंड डाइनिंग हॉल है। इस हॉस्टल की गर्ल्स यहाँ का डाइनिंग हॉल यूज़ करती हैं। ये पूरा डाइनिंग हॉल है यहाँ पे। और ये टीवी है। उसके अंदर जाने पे फ्रिज के साइड में जो डोर है वहाँ से किचन है। और यहाँ से इस हॉस्टल का रूम स्टार्ट होता है। यहाँ के आंगन में कोई भी फंक्शन सेलिब्रेट करना रहता है तो यहीं पे सेलिब्रेट कर सकते हैं। और अभी कोविड है तो यहाँ स्टूडेंट्स बहुत कम है अभी। और ड्यूरिंग कोविड यहाँ पे सारे प्रोटोकॉल्स फॉलो किए जाते हैं। और यहाँ से हम ऊपर जा सकते हैं सेकंड फ्लोर की तरफ। और यहाँ से टेरेस आता है। तो ये था हमारा पूरा girl's hostel. And if you like this video please let me know in the comment section below.
All about my today's video. I hope you guys like this. Please do like, share and subscribe to my channel. Thanks for watching.